सब्सक्राइब कीजिए टेक्नोविक क्रान चैनल को और बेल आइकन बजाईए आल कीजिए लेटेस्ट अपडेट वीडियो देखने के लिए सो फैनली वन प्लस वालों ने अपने वन प्लस नाइन आर के अंदर अक्सिजन वेस्ट फोर्टीन बेस्ट रॉन एंड्रोइट फोर्टीन का न्यू इस्टेबल अपडेट रोलिंग आउट करना स्टार्ट कर दिया है और इस अपडेट को मैंने अपने डिवाइस के उपडेट करके इसका जो टेस्टिंग है पूरी तरह से कंप्लीट कर लिया है और यहाँ पर हम देखेंगे कि इस अपडेट के बाद कौन-कौन से न्यू फीचर से देखने को मिलता है कौन से बग से फिक्स किये है साथ ही इसका बेटरी परफॉमेंस की स्टैप से देखने को मिलता है इसका गेम परफॉमेंस की स्टैप से देखने को मिलता है तो यहाँ पर मैं वन बाई वन सारे कुछ बताने वाला हूँ तो इसके लिए वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा तो चलिए start करते हैं अब यहाँ पर features bugs वगरे के बारे में बात करने से पहले यहाँ पर आप इसके model number version वगरे चेक आउट कर सकते हैं यहाँ पर आप देखेंगे 1 plus 9 R का model number LE2101 देखने को मिलता है और साथ ही 14.0.0.602 का new update देखने को मिलता है और इस update का जो size है 1.28 GB का है और यह आपको oxygen waste 14 के update के साथ official version देखने को मिल जाता है बात किजा इस update के बाद इसके android security page की तो यहाँ पर आपको android 14 के update के साथ 5 अगस्त 2024 का current month का latest enhanced android system security देखने को मिलता है इस update के साथ इसके अलाव बात किजा अगले चंच की तो system के अंदर यहाँ पर system में जो भी छोटे मोटे non issue थे bugs वगर देखने को मिलता था उसको यहाँ पर fix करके system performance और system UI और stability को R भी improve और optimize किया है जिससे कि आपको R भी better experience के साथ system performance, system UI देखने को मिलता है साथ दोस्तों जो dynamic computing engine है उसको R भी improve और stable किया है जिससे कि जो battery life, speed, apps opening, closing, animation, stability अगरा जो है आपको R भी better improvement के साथ, better UI के साथ देखने को मिलता है इसके लाओ बात कीज़े अगले change की तो वो आपको मिलता है दोस्तों setting के अंदर, security and privacy के अंदर, device unlock के अंदर, screen lock के अंदर यहाँ पर दोस्तों अगर आप pattern option को select करेंगे तो यहाँ पर एक new option देखने को मिलता है show track का, इस features को अगर आप on करके रखते हैं और जैसे ही आप lock screen को open करने के लिए pattern draw करते हैं, यहाँ पर आपको lining देखने को मिल रहा है और अगर आप इस features को आप कर देते हैं और उसके बाद अपने lock screen में pattern draw करते हैं तो जो lining show हो रहा था, वो यहाँ पर show नहीं हो रहा है तो यह security features new देखने को मिल जाता है यह features दोस्तो किसी-किसी user को पहले ही मिल चुका है और किसी-किसी user को अभी मिल रहा है इस update के बाद इसके लाओ बात किज़े अगले change की तो वो आपको मिलता हैं दोस्तो home screen के अंदर अगर दोस्तो आप home screen में widgets set किये हैं तो जो widgets हैं वो properly display नहीं होता था, so नहीं होता था तो उस problem को यहाँ पर fix करके better कर दिया है अभी दोस्तो आप home screen में widgets वगरा set करते हैं तो वो proper way में display होता है इसके अलाओ बात कीज़े अगले बक्त fixes की तो वो आपको मिलता हैं दोस्तो storage के अंदर नीचेक साइट system data में यहाँ पर दोस्तो पहले system जो है काफी ज़्यादा storage को consume करता था तो उस problem को यहाँ पर fix करके better कर दिया है इस update के बाद दोस्तो यहाँ पर जो system data है वो अप थोड़ा storage को कम यूज कर रहा है पहले काफी ज़्यादा system data जो है automatic storage को फूल कर देता था तो उसको यहाँ पर कम कर दिया है इसके अलाओ बात कीज़े अगले bug fixes की तो वो आपको मिलता हैं दोस्तो communication के अंदर यहाँ पर दोस्तो अगर आप phone call करते हैं या incoming call आता है तो उस time पर phone जो है vibrate नहीं करता था तो उस problem को यहाँ पर fix करके better कर दिया है अब दोस्तो आपको incoming call आता है या phone करते हैं तो वो सामने वाल call pick up करते हैं तो उस time पर phone जो है number को forwarding किये है वो number जो है call forwarding में so नहीं होता था जिसकी वाज़ा से यहाँ पर problem फेस करना पड़ता था अगर आप call forwarding को हटाना चाहते थे तो वो number so नहीं होने की वाज़ा से उसको हटा नहीं पाते थे तो उस problem को यहाँ पर fix करके better कर दिया है अभी आप जो भी number को call forwarding में रखते हैं तो आपको call forwarding में proper way में वो number so होता है इसके अलावा बात किज़ा अगले change की तो वो आपको मिलते हैं दोस्तो home screen के अंदर या फिर screenshot के अंदर यहाँ पर दोस्तो अगर आप home screen में three finger से swipe up करते हैं तो उस time पर screenshot लेते हैं या swapping down करते हैं तो उस time पर proper way में screenshot होता है इसके अलावा बात किज़ा अगले बग fixes की तो अगर दोस्तो आप camera यूज करते हैं photo अगरा या video अगरा निकालते हैं तो उस time पर जो camera के अंदर ही preview का option देता है उसमें अगर आप preview करते हैं तो वो proper way में preview नहीं होता था जैसे ये preview icon को click करते हैं shrink होने लगता था तो उस problem को यहाँ पर fix करके better कर दिया है जिससे कि अब आप camera से photo वीडियो अगरा निकालते हैं और camera के अंदर ही preview करते हैं तो आपको properly preview होता है इसके लाओ बात कीज़ अगले change की तो वो आपको मिलता है दोस्तो camera interface में अगर दोस्तो आप camera open किये हैं और उस time पर आप camera interface को screenshot लेना चाहते हैं three finger से तो camera interface में three finger से screenshot होता नहीं था work ही नहीं करता था तो उस problem को यहाँ पर fix कर दिया है जिसने की अब आप camera interface में three finger से screenshot लेते हैं तो आपको proper way में screenshot लेने को मिलता है इसके लाओ बात कीज़ अगले features की तो वो आपको मिलता है दोस्तो calculator apps के अंदर अगर दोस्तो आप calculator apps को flow editing window की रूप में use करते हैं तो आपको यहाँ पर एक new features देखने को मिल जाता है आपको calculator app के उपर में three dots देखने को मिल रहा है उसको click करके setting option में जाएंगे तो यहाँ पर आपको floating window transparency करके new features देखने को मिलता है जिसे आप on करेंगे तो आप floating window में calculator app यूज कर रहे हैं उसको आप transparent कर सकते हैं इस features को on करने के बाद यहाँ पर आपको एक छोटा सा icon देखने को मिलता है जिसमें आपको transparent का level कितना रखना है कितना आपको transparency चाहिए वो आप यहाँ पर manage कर सकते हैं जिससे की जो आपका calculator apps है वो यहाँ पर floating window में transparent देखने को मिल जाता हैं इसके लाव बात कीज़े अगले change की तो वो आपको मिलता है दोस्तो setting के अंदर नीचेक side additional setting के अंदर screenshot में जाएंगे तो यहाँ पर आपको एक new option देखने को मिलता है screenshot preview floating window यह option दोस्तो क्यों यहाँ पर add किया है वो समझ में नहीं आ रहा है क्योंकि अगर आप screenshot लेते हैं तो आपको अल्रेडी छोटा सा floating window की रूप में थोड़ा सा preview होता था तो वही features यहाँ पर add कर दिया है इस option को अगर आप on करते हैं तभी आपको screenshot लेने के time पर छोटा सा floating window की रूप में preview दिखेगा और अगर आप इस features यह option को off कर देते हैं उसके बाद अगर आप screenshot लेते हैं तो आपको यहाँ पर preview सो नहीं होगा तो यहाँ पर आपको screenshot preview का new option add कर दिया है इसके लाओ बात की जाए अगले बग fixes की तो वह आपको मिलता है दोस्तो quick setting में volume slider या फिर volume button के अंदर क्या होता है कि दोस्तो अगर आप volume button प्रेस करते हैं तो जो quick setting में volume का slider है वो up down नहीं होता था और अगर आप quick setting के volume को up down करते थे तो जो volume button प्रेस करने पर up down होता है वो नहीं होता था same time में तो उस problem को यहां पर fix करके better कर दिया है अभी दोस्तो आप volume button प्रेस करके volume को up down करो तो quick setting का volume बार up down होगा और अगर आप quick setting के volume slider को up down करेंगे तो volume button वाले slider में भी up down होगा at the same time में जो की पहले at the same time में नहीं होता था इसके लाओ बात की जा अगले बग fixes की तो वो आपको मिलता है दोस्तो calendar में या फिर contact में birthday set करने के time पर अगर दोस्तो आप particular किसी contact में birthday set किये हैं तो वो calendar से synchronize नहीं होता था जिसकी वज़े से उस person का birthday miss हो जाता था alarm नहीं देता था तो उस problem को यहां पर fix करके better कर दिया है जिससे कि अब आप contact में किसी कभी birthday set किये हैं तो वो proper way में calendar से synchronize होता है और जब birthday रहता है तो उस time पर आपको alarm देता है जिससे कि आपको उस person का birthday जो है पता चल जाता है इसके अलाओ बात कि जगले bug fixes की तो अगर दोस्तों आप simple mode यूज करते हैं तो उस time पर जो swipe up का response है वो proper way में होता नहीं था simple mode में अगर आप phone यूज कर रहे हैं तो अगर आप swiping करते हैं आप down करो या left right करो तो वो swiping का response नहीं होता था तो उस problem को यहाँ पर fix करके better कर दिया है जिससे कि अब आप simple mode में swipe up करते हैं तो आपको properly response देखने को मिलता है इसके लाओ बात की जाए अगले बग fixes की तो वो आपको मिलता है दोस्तों brightness के अंदर अगर दोस्तों आप auto brightness features को off करके रखते हैं तो वो कुछ कुछ situation में automatically auto brightness features जो है आन हो जाता था तो उस problem को यहाँ पर fix करके better कर दिया है जिससे कि अब आप auto brightness features को off रखते हैं तो वो properly off रहता है और अगर आप on करते हैं तभी वो on होता है, automatically on नहीं होता है इसके लाओ बात की जाए अगले बग fixes की तो वो आपको मिलता है दोस्तों app update में अगर दोस्तों आप किसी भी particular app को update करते हैं तो उसके app info में जाने के बाद आपको uninstall update का option देता है तो जो uninstall update का option था, वो properly so नहीं होता था, तो उस problem को भी यहाँ पर fix करके better कर दिया है, जिससे कि अब आप किसी भी particular app को update करते हैं, तो आप app info में जाकर उस app update को uninstall कर सकते हैं पहले वो uninstall update का option ही so नहीं होता था, तो वो problem अब fix हो चुका है इसके लव बात की जए अगले change की तो वो आपको मिलते हैं दोस्तों network के अंदर, यहाँ पर दोस्तों mobile network connection के stability और performance को improve किया है, जिससे कि जो mobile network के कुछ कुछ situation में up down होता था, proper way में call वगरा connect नहीं होता था तो उस problem को यहाँ पर fix करके better कर दिया है अब आपको better और stable network के साथ, better mobile network connection देखने को मिलता है end guys बात की जाए इस update के बाद इसके battery performance की तो उसके लिए हम चलते है setting के अंदर nichic side battery के अंदर यहाँ पर दोस्तों इसका जो battery performance है वो पहले से काफी better और best देखने को मिलता है पहले दोस्तों कुछ कुछ third party apps जो है काफी जादा battery use करते थे battery consume करते थे जिसकी वाज़े से battery draining का problem phase करना पड़ता था, तो उस problem को यहाँ पर fix करके better कर दिया है जिससे कि आपको better battery life better battery backup देखने को मिलता है यहाँ पर अभी power consumption को optimize किया है जिससे कि battery life जो है आपको काफी better देखने को मिलता है साथ ही दोस्तों इसका जो charging speed है वो भी यहाँ पर आपको सही देखने को मिलता है आप proper way में charging कर सकते हैं अभी आपको properly better speed के साथ charging देखने को मिल जाता है एंडगे इस बात की जाए इस update के बाद इसके game performance की तो यहाँ पर दोस्तो इस update के बाद इसके game performance जो है काफी better देखने को मिल रहा है पहले दोस्तो अगर आप game खेलते थे, game play करते थे तो कुछ कुछ situation में frame drop issue, jitter issue देखने को मिलता था साथ ही अगर आप game play करते थे तो उस time पर screen जो है black हो जाता था तो उस problem को यहाँ पर fix करके better कर दिया है अभी दोस्तो आप game play करते हैं, game खेलते हैं तो आपको काफी smooth और stable gameplay देखने को मिलता है साथ ही जो black screen का issue था उसको भी यहाँ पर solve कर दिया है आपको काफी smooth gameplay देखने को मिलता है अब दोस्तो बात की जाए realme के system application अपडेट की तो उसकी लिए दोस्तो मैंने video के description में अपने telegram channel का link जो है add कर दिया है आप यहाँ पर आकर अपने system application को अपडेट कर सकते है यहाँ पर आपको realme UI 4.0, 5.0 and realme UI 6.0 का काफी सारे system application अपडेट देखने को मिल जाएंगे लेकिन दोस्तो अगर आप realme UI 6.0 का system application अपडेट करेंगे तो carefully install कीजेगा हो सकता है आपको apps tracing issue अगरा देखने को मिल जाएं तो आप अपने risk में carefully install कीजेगा तो यह रहा इस अपडेट का full review दोस्तो यह अपडेट आपको मिला है कि नहीं मिला है और अगर मिला है तो कौन-कौन से bugs और new features देखने को मिले आप मुझे comment करके जरूर बताईएगा तो इतना ही था दोस्तो इस वीडियो में वीडियो पसंद आया होगा तो like, share, subscribe करना ना भूले मिलते हैं हम next वीडियो में तब तक के लिए goodbye and take care दोस्तो